वह दिन से इनकी बहु बेटे को रखा था करोना वायरस पॉजिटेव निकला है बिकेवन शाली मारग में और मतलब कोई मतलब निकी आके पुलीस वाले या कोई डॉक्टरी जाँ चोरी है उनकी और आज उसी कारण जिसके बेट इनका बेटा एडमेट है उनकी फादर की डेथ हो गई है पुलीस आई थी और उनको बोल गई कि आप अंदर रहेगा बहार नहीं निकलिएगा बस टैक्सिटोर कुछ नहीं आया आज तक आज उनके फादर की डेथ हो गई है कोई प्रशासन से या कोई अदर बंदा कोई भी नहीं आया नहीं किसी प्रकार उनका नो दिन से चोटे-चोटे जो बच्चे जो एडमीट है उनके बहु बेटा पौता-पौती एडमीट है अब सीनियर सीडिजन लेडी कम से कम सतर साल के वह अकेलिए अपने अश्मन निमारबाग की बात है 28 तारी को BK1 107C में दो करोना पॉजिटिव कार्ट पेसें यहां से रिपोर्ट की गई थी दाम है रभी गोस्वामी उसके फादर मदर और दो बच्चे उनको पुलीस वाले आये और कॉरंटाइन करके चले गए घर के अंदर ना तो कोई टेस्ट ना उनको खाने पीने की कुछ कोई बेवस्था करी गई हम लोग आपस में मिल करके जो परोसी थे उन्होंने किसी तरह से मदद करने की कोशिश करी लेकिन दुरभागे से कल रात को उनके पिताजी का डेथ हो गया आज सुबह 6 बजे से हम सारे परोसी उनके रिष्टेदार यहाँ पर 6 बजे से पुलिस एस्टेशन, एंबूलेंस, सरकार के दफ्तर, नोडल अफसर, सबको हमने फोन करा और बार बार गुहार लगाए कि कम से कम डेट बोडी का इंजार किया जाए क्योंकि उनके साथ जो तीन जने और है वो उनका इंफेक्ट होने का चांस ज्याद किसको साथधान करें, किसको बताएं, का है का सोसल डिस्टेंसिंग, का है का इजजत, कुछ भी नहीं रह गया, हमारे बुजूर्ग हमारे सामने तरप तरप के मर गए, लेकिन कोई भी सुद लेने वाला नहीं है हम लोग चाहते हैं कि सरकार तक हमारी बात पहुंचे